सब्सक्राइब दो पॉइंट चार्जे से जिनका सम कितना है नाइन माइक्रो कूलम दे रिपेल इच अधर विद फूर्स ऑफ तू न्यूटन वो दोनों एक दूसरे को तू न्यूटन के फूर्से रिपेल कर रहे हैं मतलब दोनों चार्जे की वैल्यू कितनी है अलग-अलग यह हमें बताएं ठीक ना तो हमें सम दे रखा है पहले गिवन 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 है कि लिखके बताना पड़ेगा तो आपकी नजर में अग्जामनर को यह मानगे चलो कि वह सबसे बड़ा बेवकूफ है तो कुछ भी चीज़े आप एस्जूम करते हो तो वह बताना बहुत जरूरी है ठीक ना एक्जामनर को क्या मानग पुफार्मी कोई पूरी इस दुनिया में कोई नहीं है ठीक ना और जो तुम सोच रहें वह भी बान सकते हैं बताइए तुम क्या सोच रहें हों प्लस क्यू तो दोनों करसम दे रखा है कितना 9 micro coulum 9 micro coulum ठीक और क्या दे रखा है उनके बीच लगने वाला फोर्स जो है वह है 2 newton और उनके बीच के separation है 30 centimeter 30 centimeter यह r equal to 0.3 meter ठीक ना फोर्स का फार्मूला क्या होता है f equal to 9 into 10 की पावर 9 और charges क्या है q1 q2 by r square तो f कितना हो जाएगा f हो के हमारे 2 equal to 9 into 10 की पावर 9 into q1 into q2 by r कितना 0.3 का whole square तो इसे उठाक इदर लियाते इसे नीचे लियाते है तो q1 by q2 कितना हो जाएगा q1 into q2 equal to 2 into 2 into 0.09 divided by 9 into 10 की पावर 9 क्यवड. 0 फेक. 0 बाओ और 2 0 बढाओ और 9 ko अधाओ .. 9 2 1 into q2 equal to 9 9 थे 9 की पावर 11 सो 10 अग स्चिवर बढाओ और 10 कीपावर 11 सो 18 बढाओ और खाके उठाक तो q1 into q2 फेक 25 सutchते हों एदर ब теперь नीचे है लिनचे है? माइनस 12 अब हमें दो चार्जेस का मतलब दो अन्नोन है उसका हमें संभी पता है और प्रोड़क्ट भी पता है तो डिफ्रेंस कैसे निखालते हैं हम डिफ्रेंस के लिए फार्मुला होते हैं Q1 minus Q2 ka whole square equal to Q1 plus Q2 ka whole square minus 4 Q1 Q2 ठीकना क्यों देगा Q1 minus Q2 ka whole square equal to Q1 plus Q2 ka whole square 9 into 10 ki power minus 6 10 9 into 10 ki power minus 6 माइकरो पूला मैंना minus six minus four q1 q2 कितना आगया है 20 into 10 किपावर minus 12 और जब हम इसे swap करेंगे to q1 minus q2 का whole square equal to 81 into 10 किपावर minus 12 minus 80 into 10 किपावर minus 12 तो ही हो जाएगे q1 minus q2 का whole square equal to one into 81 minus 82 किपावर अकर सेम होती है 10 कि तो हम उसे minus कर सकते है तो 81 minus 80 कि 1 into 10 किपावर minus 12 तो जब हम इसका root लेंगे q1 minus q2 आजाएगा 1 into 10 किपावर minus 6 वन कर root 1 और 10 किपावर minus 12 का आज़ कर देंगे पावर तो q1 minus q2 को इसको हम लिख सकते है 1 micro coolant क्या लिख सकते है q1 minus q2 equal to 1 micro coolant यह हमारे इक्वेशन थार्ड है ठीना अब देखो q1 plus q2 भी हमें बता है q1 minus q2 भी हमें बता है तो दोनों equation को add कर तो add add equation 1 and 3 दोनों को add करेंगे तो q1 plus q2 equal to 9 micro coolant और q1 minus q2 equal to 1 micro coolant दोनों करेंगे q2 q2 cancel हो जाएगा और 2 q1 equal to 2 q1 equal to हो जाएगा 10 micro coolant और 2 से 10 को उड़ा देंगे तो q1 equal to आगे हमारे 5 micro coolant 5 micro coolant 5 micro coolant ठीकना अब q1 की वेलों यहां रख दो एक्वेशन वन में ही तो 5 micro coolant plus q2 equal to 9 micro coolant इसे उठा के उधर ले जाओ तो 9 minus 5 4 micro coolant तो q2 equal to हमारे आगे हैं 4 micro coolant तो दोनों चार्जिस कितने कितने हैं ना 5 micro coolant और दूस रहे 4 micro coolant clear